तो क्या हाल चाल भाई लोग, कैसे हो आप लोग? और अभी recently में ही वन प्लस ने अपने नए flagship phone one plus six को officially announce kardiya है। हमेशा की तरह लिखित में ले लो, ये फोन भी ट्रूली फ्लैगशिप किलर होने वाला है। सारी चीजें इस फोन में जो दी गई है वो काफी कमाल की है, सिवाय तो अब यार शायद आप लोगों को याद होगा अभी से कुछ दिनों पहले इंडियन मार्केट में एक फोन आया था Honor 10 नाम का। अब भले ही इस फोन की प्राइसिंग one plus six इतनी ना हो, लेकिन हाँ इस फोन में भी हमें एक नॉच देखने को मिलता है। और वैसे आपको बता दूं ये फोन भी अपने प्राइस रेंज में आने वाले बहुत सारे और फोन्स को किल कर चुका है। तो अब बिना कोई और फालतू की बातें और बकवास के जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं और कंपेयर करते हैं Honor 10 को one plus six के साथ और पता लगाते हैं कि कौन सा फोन होगा आप लोगों के लिए बेस्ट। मैं हूं ऋषभ और आप लोग देख रहे हो ऋषभ टेक। तो इस कंपैरिजन में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों यहाँ पे कुछ जरूरी चीजें हैं इस कंपैरिजन से रिलेटेड जो कि आप लोगों को जाननी जरूरी है इस कंपैरिजन को आगे देखने से पहले। तो सबसे पहली चीज, ये कोई इन डेप्थ कंपैरिजन नहीं है, आप लोगों को बता दूं ये एक इनिशियल कंपैरिजन है जो कि बेस्ड है फोन्स के कुछ स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स के ऊपर। तो हो सकता है यहाँ पे आप लोगों को सारी चीजें क्लियर ना हो, पर फिर भी एक ओवरव्यू तो पक्का पक्का मिल ही जाएगा। तो यहाँ पे जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है, तो जैसे कि आप लोगों को पता है यार दोनों फोन अभी recently में लॉन्च हुए हैं। सो हाँ फिलहाल तो मेरे पास दोनों में से कोई से भी फोन अवेलेबल नहीं है, लेकिन फिलहाल के लिए यहाँ पे जो मैंने वीडियो क्लिप्स का यूज किया है इस वीडियो के दौरान वो या तो क्रिएटिव कॉलम है, आप लोगों को पता है मैं हर वीडियो में कहते रहता हूँ क्रिएटिव कॉलम वीडियोस का यूट्यूब पे कमर्शियल पर्पस के लिए रीयूज अलाउ होता है। तो उम्मीद है यहाँ पे आप लोग कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए, तब भी मैंने लिंक्स डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, आप जाके चेक कर सकते हैं। सो गाइस अब फाइनली आते हैं कंपेरिजन में और आप लोगों को बता दूं यहाँ पे मैंने कुछ पैरामीटर्स बनाए हैं जैसे कि कैमरा, डिस्प्ले, डिजाइन, परफॉर्मेंस, जिसके ऊपर यहाँ पे मैंने दोनों फोन्स को कंपेयर करना है। तो सबसे पहले दोस्तों स्टार्ट करते हैं डिस्प्ले से। तो जैसा कि आप लोगों को पता है दोनों ही फोन्स में आप लोगों को almost nineteen is to nine display aspect ratio वाली स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। दोनों फोन्स का यहाँ पे रेजोल्यूशन दिया गया है टेन एट्टी पिक्सल वाला। तो सबसे पहले अगर बात करूँ Honor 10 के बारे में, तो यहाँ पे आप लोगों को 5.8 इंचेस की स्क्रीन देखने को मिलती है और हाँ यहाँ पे आप लोगों को फिंगरप्रिंट स्कैनर की पोजीशनिंग भी फोन में नीचे की तरफ चिन में देखने को मिल जाएगी। अगर बात करूँ one plus six के बारे में, तो यहाँ पे आप लोगों को ऑलमोस्ट 6.2 इंचेस की स्क्रीन देखने को मिलती है और हाँ वैसे इस फोन में स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी आप लोगों को ज्यादा देखने को मिल जाएगी। So guys display wise I think यहाँ पे दोनों फोन्स ड्रॉ करते हैं। अब हाँ अगर आप लोगों को थोड़ा बड़ा फोन लेना है तो one plus six के साथ जा सकते हैं। पर आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं बिल्ड एंड डिजाइन के बारे में। सो यहाँ पे भी गाइस दोनों फोन्स ऑलमोस्ट सिमिलर से ही परफॉर्म करते हैं। दोनों फोन्स बने हुए हैं मेटल एंड ग्लास से, जो कि सच बता रहा हूँ यार काफी ज्यादा खूबसूरत दिखते हैं। पर अगर मेरी प्रेफरेंस की बात करूँ तो यहाँ पे तो मैं Honor 10 को पिक करूंगा, सिर्फ इस फोन की डिजाइन, फॉर्म फैक्टर और ये जो कलर है ना Honor 10 का, यार सच बता रहा हूँ काफी कमाल का है। बाकी one plus six भी बुरा नहीं दिखता, इनफैक्ट काफी ज्यादा अच्छा दिखता है ये फोन भी। पर गाइस जैसा कि हम सब जानते हैं सिर्फ खूबसूरत दिखना ही एक डिसाइडिंग फैक्टर नहीं होता है। अगर बात आ रही है बिल्ड क्वालिटी की, तो दोस्तों आपको बता दूं one plus six water proof है और हाँ ये फीचर Honor 10 में आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं मिलता।
So guys design and build quality की वाइज तो यहाँ पे ये चीज़ आप लोगों की पर्सनल प्रेफरेंस के ऊपर डिपेंड करती है कि आप लोगों को फ़ोन कैसा लेना है। अगर आप लोगों को वाटर प्रूफिंग चाहिए तो आप oneplus 6 के साथ जा सकते हैं, अदरवाइज Honor 10 की तरफ भी आप जा सकते हैं। सो गाइस अब बात कर लेते हैं कैमरास के बारे में। तो अभी तक तो दोनों ही फ़ोन्स ने काफ़ी अच्छी खासी मार्केटिंग की है और अपने कैमरास को काफ़ी ज़्यादा प्रमोट किया है दोनों फ़ोन्स में। लग भी रहे हैं कैमरास काफ़ी ज़्यादा अच्छे होने वाले दोनों फ़ोन्स में, खासकर oneplus 6 में जो हमें डी एक्स ओ मार्क देखने को मिलता है वो यार काफ़ी कमाल का है। सैम्पल्स भी यहाँ पे जो इन्होंने दिखाए हैं वो भी काफ़ी कमाल के हैं, लेकिन यहाँ पे एज ए रिव्यूअर मैं कुछ नहीं कह सकता क्योंकि अभी तक मैंने oneplus 6 को टेस्ट नहीं किया है। पर फिर भी अगर स्पेक्स की बात कर लेते हैं तो oneplus 6 में आप लोगों को डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। यहाँ पे जो कैमरा सेटअप दिया गया है वहाँ पे आप लोगों को एक 16 मेगापिक्सल का सेंसर देखने को मिल जाएगा, जिसे कंबाइन किया है एक 20 मेगापिक्सल के कैमरे के साथ। इस फोन के कैमरे से आप 4K 60 frame पर सेकंड तक में रिकॉर्ड कर सकते हैं। सुपर स्लो मोशन का भी इस फोन में एक कहना चाहिए तो एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो आप सुपर स्लो मोशन की वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो। और वैसे 60 फ्रेम पर सेकंड में 4K images और सुपर स्लो मोशन जैसा फीचर आप लोगों को Honor 10 में तो बिल्कुल भी नहीं मिलता। एनीवेज अब बात कर लेते हैं Honor 10 के कैमरा स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो यहाँ पे आप लोगों को पीछे की तरफ डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। यहाँ पे एक जो कैमरा दिया गया है वो है 16 मेगापिक्सल का आरजीबी ये कैमरा है। अपर्चर यहाँ पे दिया गया है 1.8 का और इसे कंबाइन किया गया है एक मोनोक्रोम सेंसर के साथ, जहाँ पे आप लोगों को पिक्सल काउंट देखने को मिलता है 24 मेगापिक्सल का। अगेन अपर्चर f1.8 का दिया गया है। आप इस फोन के बैक कैमरे से सिर्फ 4K 30 frame पर सेकंड तक में ही रिकॉर्ड कर सकते हो। फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को 24 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलता है। सो गाइस अगेन माफ करना, यहाँ पे मैं सिर्फ कैमरा सैंपल्स को देखते हुए और इंटरनेट में रिव्यूज़ को देखते हुए आप लोगों को नहीं बता सकता कि किस फोन का कैमरा ज़्यादा अच्छा होने वाला है, लेकिन फिर भी यार डी एक्स ओ मार्क की अगर माने, और हाँ डी एक्स ओ काफ़ी अच्छे रिजल्ट देते हैं, तो oneplus 6 का कैमरा यहाँ पे ज़्यादा अच्छा नज़र आ रहा है। सो गाइस अब बात कर लेते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। तो सबसे पहले आप लोगों को बता दूं Honor 10 इंडिया में सिर्फ एक ही वेरिएंट पे आया है, छह जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी के साथ। अगर बात करूँ oneplus 6 के बारे में तो ये तीन वेरिएंट्स में मिलता है, जहाँ पे आप लोगों को वेरिएंट देखने को मिल जाएगा छह जी बी रैम, चौंसठ G B internal memory, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल मेमोरी और आठ जी बी रैम। और वैसे इस फोन का आप लोगों को एक दो सौ छप्पन जी बी वाला भी वेरिएंट देखने को मिल जाता है। और मेरी मानो तो दो सौ छप्पन जी बी वाले वेरिएंट को तो आप लोग रहने ही दो, उतने पैसे इन्वेस्ट ना करोगे तो ज़्यादा सही रहेगा। पर यहाँ पे वेरिएंट्स वाइज यहाँ पे एक बात तो क्लियर है कि Honor 10 आप लोगों को थोड़े सस्ते में चीज़ें प्रोवाइड कर रहा। चिपसेट की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो जैसे कि आप लोगों को पता है Honor 10 में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा हाई सिलिकॉन किरिन 970, जो कि शायद आप लोगों को याद होगा सेम प्रोसेसर लगाया गया है Huawei View 10 में और Honor Mate 10 जैसे फोन्स में। वैसे एक खास बात इस प्रोसेसर में ये है कि यहाँ पे आप लोगों को एक सेपरेट NPU देखने को मिलता है, तो वहाँ AI कैपेबिलिटीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है इस फोन की। पर यार जो भी बोलो, ये चिप क्लियरली यहाँ पे स्नैपड्रैगन 845 को नहीं हरा पाता। ऑलमोस्ट 30% का परफॉर्मेंस में डिफरेंस निकल के आ जाता है आप लोगों के सामने। गीक बेंच है और यहाँ पे कुछ और बेंचमार्क्स भी हैं दोनों फोन के, जिन्हें देख के आप लोगों को शायद कुछ एक रफ आइडिया मिल जाए कि कौन कितने पानी में है।
सो गाइस यहाँ पे ये बात तो क्लियर है कि one plus six performance wise बाजी मार जाता है। आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में। तो Honor 10 में आप लोगों को देखने को मिल जाएगी चौंतीस सौ मिली एम्पियर की बैटरी और one plus six में भी ऑलमोस्ट इतनी सी बैटरी देखने को मिलती है। पर यहाँ पे जो बड़ी बात यह है, आप लोगों को जैसा कि पता होगा, यहाँ पे चार्जिंग वाइज और खासकर fast charging wise one plus market में टॉप में बैठा है, राजगद्दी में बैठा है और यहाँ पे इस फोन के साथ यहाँ पे इन्होंने डैश चार्ज को और भी इंप्रूव कर दिया। सो हाँ, रिजल्ट आप लोगों के सामने। अब मुझे नहीं पता कंपनी ने कितने मिनट में कितने चार्जिंग की बातें की है और प्रैक्टिकली ये कितना चार्ज होगा, पर हाँ कम से कम ऑन पेपर तो ठीक ठाक सही नजर आ रहा है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। यहाँ पे स्टार्टिंग में आप लोगों को बता दूं, दोनों phones out of the box आप लोगों को एंड्रॉइड 8.0 शिप होंगे। पर दोस्तों यहाँ पे जो खास बात है और जो one plus six को काफी ऊपर लेके जाता है अगर कंपेयर करें Honor 10 से, तो यहाँ पे आप लोगों को पता होगा गूगल ने भी खुद announce kardiya कि one plus six पहले दिन से एंड्रॉइड पी को एक्सपीरियंस करने के लिए रेडी रहेगा। आप चाहें अगर आप लोग one plus six user हैं तो आप एंड्रॉइड पी को डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। तो ये कमाल की बात है, पर स्टिल आप लोगों को Honor 10 में भी काफी जल्द एंड्रॉइड पी का सपोर्ट मिल जाएगा। तो अब जो भी है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक बात तो कंफर्म है, अगर आप लोग दोनों में से कोई से भी फोन लेते हो तो आई गारंटीड आप लोग फ्यूचर में बिल्कुल भी नहीं पछताने वाले। दोनों फोन्स अपने अपने प्राइस सेगमेंट में काफी कुछ ऑफर कर रहे हैं आप लोगों को, तो दोनों में से आप लोग कोई से भी फोन ले सकते हो। बस इन चीजों का ध्यान रख लेना लेने से पहले, तो शायद आप लोगों को अपना बेस्ट फोन मिल जाए। और इसी नोट पे दोस्तों इस वीडियो को यार यहीं पे खत्म करो और अब आप लोग कमेंट करके बताओ कि आप कौन सा फोन लेने वाले हो या फिर आपका फेवरेट कौन सा फोन है इन दोनों में से। तो यार कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलना। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है तो यार लाइक का बटन दबाना तो यार बिल्कुल भी मत भूलना। चैनल को अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जल्दी से कर लो, बगल में बेल आइकन आएगा, याद से उसे भी दबा देना, नोटिफाइड रहोगे। तो चलो फिर दोस्तों मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जाओ घर पे जाके सो जाओ।